नमस्कार, आप सभी ये कहते हैं ट्विन फ्लेम जर्नी में हम हैं, SEPARATION PERIOD की भी वीडियो लेकर आइए, सो मैं लेकर आ गई। तो देखिए, SEPARATION PERIOD में ही क्यों इतना ज़्यादा हर्ट होता है, अधिकतर यही पूछा जाता है। इतना पेन, इतना कन्फ्यूजन, इतना इल्यूजन, इतना हार्ट ब्रेक क्यों होता है, हार्ट एक क्यों होता है? ये इसलिए होता है क्योंकि एंटायर लाइफ टाइम में आप देखिए हमेशा आपको ऐसा ही लगा कि मैं पूरी तरह से अलोन हूँ, अकेला हूँ, अकेली हूँ। तो इस तरह से ये जो पेन है SEPARATION टाइम पीरियड में कुछ कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। कारण ये क्योंकि हम उसको चेस करते हैं और या फिर हमारा जो बबल फेज रहता है उसमें ये लगता है कि वाओ, एक हमें एक जीवन साथी मिल गया है या एक, एक बहुत ही beautiful partner, soul partner, soul contract वाला पार्टनर हमें मिल गया, जिसे हम ढूंढ रहे थे वो हमें मिल गया है। लेकिन अचानक ही एंगरनेस के कारण या कोई भी इश्यू है, जो उनका भी इश्यू है और आपके भी इश्यूज हैं, इस वजह से वो कोई ना कोई एक रीज़न बन जाता है। कहते नहीं कि किसी ना किसी चीज़ का कोई एक कारण होता है, तो वो एक कारण बन जाता है जो कि आपके SEPARATION का कारण बन के आ जाता है। चाहे वो कोई व्यक्ति हो जाए, कोई जॉब हो जाए, कहीं शिफ्टिंग हो जाए, किसी की मृत्यु हो जाए, समथिंग कुछ भी ऐसा हो सकता है जो कि आप दोनों को बिल्कुल ही अलहदा अलग कर देता है। इसे SEPARATION कहेंगे। बहुत से क्लाइंट्स मेरे ऐसे भी हैं जिनका SEPARATION होते हुए भी नहीं है और नहीं होते हुए भी है। जैसे असम के हैं एक, उनका पूरा नाम नहीं लूँगी, बेसिकली उनका वाइफ की ही भाभी है, वाइफ की ही भाभी है। अब आना जाना, मैं कहती हूँ कि थोड़ा कम कर दीजिए, वो कहते हैं कैसे कम कर दें, आना जाना है, मिलना जुलना है, उनके हस्बैंड का, मेरी वाइफ का, इस तरह से मिलना जुलना है, बीच बीच में एवरी वीक खाना पीना भी है, तो कैसे करेंगे। तो वही बात है, ट्विन फ्लेम जर्नी में है ये पक्का है, लेकिन अब कैसे मिलते जुलते हुए भी ना मिल पाना, वो एक तरह का SEPARATION है। तो इसीलिए ट्विन फ्लेम जर्नी में ये जो पेन होता है ये वाकई बहुत ज़्यादा पेनफुल बन जाता है कई गुना। उसका कारण वही है कि कई बार को वर्कर्स होते हैं, कई बार क्लासमेट्स होते हैं, कई बार कैजुअल रिलेशनशिप में भी होते हैं और बाद में पता चलता है अरे ये तो ट्विन फ्लेम जर्नी है और ये तो मेरा ट्विन फ्लेम है जो कि भाग रहा है, जो मेंटली रन कर रहा है, जो फिजिकली रन कर रहा है, अब जो वाकई मुझे बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। तो यहाँ पर हमें ये देखना होता है कि हम असल में पीसफुल रिलेशनशिप में आ रहे हैं कि नहीं और कब आएँगे। तो ये एक तरह से वन एनर्जी रहती है जिसमें कि हम दोनों एक, हम जो दो D F and D M energy होती है, दोनों सोचते हैं कि हम दोनों एक ही हैं, हमें, हमें ना तो डेथ जुदा कर सकती है ना कोई और जुदा कर सकता है। लेकिन फिर इस टाइम पीरियड में हम क्यों अलग हैं? ये बहुत ही हॉरिबल नाइट्स गुजरती हैं ऐसे टाइम में और बहुत ही हॉरिबल डेज निकलते हैं कि ये हो क्या रहा है, कि सारे चक्रास पर आप काम कर लेते हैं या चक्रास पे काम करना बंद हो जाता है, सब कुछ आप कर लेते हैं या फिर सब कुछ ही बंद हो जाता है। तो ये, यहाँ पर करना क्या होता है इस SEPARATION टाइम पीरियड में, only surrender, S for separation, S for surrender, बस ये याद रख लीजिए। जी हाँ, आपको भी ऐसा लगता है कि SEPARATION पीरियड तो हमें खाए जा रहा है, हमारी एनर्जी को बिल्कुल ही खत्म सा कर रहा है, तो अब हमें करना क्या चाहिए? तो वो करने के लिए, यानी कि आपको मालूम ही है वैसे तो मेरी इनर वर्क वाली सभी वीडियोस देख लीजिए, लेकिन फिर भी लगता है इनर वर्क में और क्या, कई बार बहुत सारे कन्फ्यूजन रहते हैं इनर वर्क को लेके, तो इसीलिए आपने CONSULTATION बुक कराना है तो स्क्रीन पे दिखाए नंबर पर मैसेज करें और फी स्ट्रक्चर पता करें। सरेंडर मोड में जब तक आप नहीं आएँगे तब तक आपका कोई भला होने वाला नहीं है। भगवान आके सीधे से नहीं कहेंगे बेटा ये लो मैंने तुम्हें डीएम ला के दे दिया, अब दोनों यहाँ पे मिल जाओ, ऐसा नहीं होगा, ऐसा होता भी नहीं है। म, आपको तो बताने के लिए मैं हूँ, मेरे टाइम पीरियड में तो कुछ भी नहीं था, मुझे पता ही नहीं था ये SEPARATION पीरियड है, मुझे तो पता ही नहीं था कि ये ट्विन फ्लेम जर्नी है। तो बहुत मुश्किल था, बहुत बहुत मुश्किल था। अभी तो खुशी-खुशी मैं आपको बता रही हूँ SEPARATION टाइम पीरियड में ऐसा होता है, वैसा होता है और आपको संभलना चाहिए, ये वो मुझे पता नहीं था, तो मुझे पता ही नहीं था कि संभलना कैसे है। बस एक अग्रेशन, एक गुस्सा, एंगरनेस, ये सब कुछ था जिससे डील करते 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 मैं जस्ट बिल्कुल ही थक गई, एग्जॉस्ट हो गई कि बस बस मीन्स बस। भगवान को भी गुस्सा करती थी कि अपने घर के मंदिर में कि ये अब मुझे नहीं करना, अब मुझे कुछ मतलब नहीं है ऐसे व्यक्ति से और ये और वो, बस मतलब भगवान तू ही नहीं है। कई बार भगवान पे भी गुस्सा, तो ये वाली चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन ऐसा मत कीजिएगा, इससे कुछ होने वाला नहीं है, आपकी ही एनर्जी डाउन होगी और टाइम वेस्ट होगा और कुछ भी नहीं। अगर ऐसा हुआ है जस्ट आगे पीछे आजकल में या जस्ट अभी अभी आप इस ट्विन फ्लेम जर्नी में महसूस किए हैं कि हाँ मैं हम ट्विन फ्लेम जर्नी में, तो आप ये समझ लीजिए कि आपने जस्ट SEPARATION टाइम पीरियड में सरेंडर मोड में आना है। कई बार हमें लगता है कि हम हैं सरेंडर ही तो हैं, लेकिन फिर पीछे क्यों भाग रहे हैं, फिर हम मेंटली भाग क्यों रहे हैं उनके पीछे कि वो कब आएँगे, क्या करेंगे, क्या है नहीं है, क्या नहीं है, रीयूनियन क्या होता है, ऐसा क्या है, वैसा क्या, हम इतने सारे सवाल क्यों पूछते हैं। इसीलिए, इसीलिए <laughs> तो कहते हैं कि बिल्कुल फेथ रखिए, हंड्रेड चाइल्ड लाइक फेथ होना चाहिए और हंड्रेड एंड वन परसेंट सरेंडर होना चाहिए SEPARATION टाइम पीरियड में। फिर वो SEPARATION लगेगा ही नहीं। एक्चुअली फिजिकल SEPARATION जो दिख रहा है ना वो होता है, असल में होता नहीं है SEPARATION, असल में ये SEPARATION होता नहीं है। इसीलिए इस SEPARATION पीरियड को एक, उम, ये समझिए कि मेरा डिवाइन टेस्ट चल रहा है, मैंने इसको अच्छे से पास करना है। डिवाइन टेस्ट को अगर आप पास नहीं करेंगे, भगवान को भी कुछ ना कुछ बोलेंगे, खुद को भी बोलेंगे, डीएम को भी बोलेंगे, ट्विन फ्लेम जर्नी को भी बोलेंगे और सारी दुनिया को बोलेंगे, फिर कुछ नहीं होने वाला, फिर सच में आपका ही कुछ नहीं होने वाला। तो ये चीज़ है। तो शांत हो जाए, काम डाउन हो जाए, पीसफुल होने की कोशिश करें, अकेले में बैठें, आइसोलेशन है, एक्सेप्ट करें और बस चलते चलें जो चल रहा है। ये जर्नी को कंप्लीट करने के उसमें मत जाइए। बहुत लोग पूछते हैं मैम जर्नी कैसे कंप्लीट होगी, कंप्लीशन की तरफ मत जाइए कि हमें वो चीज़ पानी है, है ना, कंप्लीशन की तरफ मत जाइए। यात्रा है, जीवन यात्रा, चलते चलिए, चलते चलिए, चलते चलिए। बहुत अच्छे लोग भी मिलेंगे, बहुत ख़राब लोग भी मिलेंगे, खराब लोगों को पहचानना आएगा, साइड होते चले जाएँगे Karmic लोग। आपने बस सीधे रास्ते पर अपनी राइट डायरेक्शन में चलते चले जाना है और कुछ भी तो नहीं करना। डिवाइन जर्नी है, डिवाइनली गाइडेड है, है ना, और डिवाइनली डिजाइंड जर्नी है। तो डिवाइन पर भरोसा रखें, डिवाइन टाइम पर भरोसा रखें, सब कुछ अच्छा होगा। थैंक यू सो मच, धन्यवाद, ऑल द बेस्ट।